नमस्कार दोस्तों, चैनल पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। DD Free Dish के दर्शकों के लिए DD Free Dish की तरफ से बहुत ही धमाकेदार अपडेट आ रही है। जी हाँ दोस्तों, Zee Network तीन ऐसे चैनल हैं जिनको बेचने जा रहा है। तो दोस्तों वो तीनों चैनल कौन-कौन से हैं और उन तीनों चैनल में कौन सा चैनल DD Free Dish में चलता है और कौन सा चैनल पेड डीटीएच का है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों Zee Network का और Sony Network का मर्ज होने जा रहा है, ये जानकारी सबसे पहले आप सभी लोगों को यूट्यूब पर Technical Ladka चैनल के द्वारा बताया गया था। और दोस्तों जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को पिछली वीडियो में भी बताया था कि Zee Network के चैनल ज़्यादा हैं Sony Network के मुकाबले। और दोस्तों आप सभी लोगों को बताना चाहते हैं कि Sony Network और Zee Network का जो मर्ज हुआ है उसमें Sony Network के पास शेयर ज़्यादा है, तो शेयर ज़्यादा होने के नाते Sony Network के चैनल ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, बल्कि इसका उल्टा है, Sony Network के चैनल कम हैं और Zee Network के चैनल ज़्यादा हैं। इसी कारण दोस्तों Zee Network तीन ऐसे चैनल हैं जिनको बेचने जा रहा है। और दोस्तों खबरें ये भी आ रही हैं कि ये तीनों चैनल बंद भी हो सकते हैं। तो दोस्तों उसमें जो पहला चैनल है वो Big Magic चैनल है, दूसरा है Zee Action चैनल है और तीसरा Zee Classic है। तो ये तीनों चैनल हैं जो Zee Network इनको बिक्री करना चाहता है, या खबरें ये भी आ रही हैं कि इनको बंद भी कर सकता है। और इसमें दोस्तों अगर हम बात करें DD Free Dish पर आप सभी लोगों को Big Magic चैनल देखने को मिलता है और वहीं पे Zee Action और Zee Classic चैनल ये पेड डीटीएच पे देखने को मिलता है। अगर दोस्तों खबरों की माने तो ये चैनल अगर बिक्री हो जाते हैं तो Big Magic चैनल आप सभी लोगों को DD Free Dish पर देखने को मिलता रहेगा। वहीं पे दोस्तों अगर ये तीनों चैनल बंद हो जाते हैं तो DD Free Dish पर आप सभी लोगों को Big Magic चैनल देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि Zee Network और Sony Network मर्ज होने जा रहे हैं। तो दोस्तों Zee Network और Sony Network जब पूरी तरह से मर्ज हो जाएंगे तो आप सभी लोगों को Zee Network के और Sony Network के बहुत सारे नए चैनल्स भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों मर्ज होने के बाद Sony Network कुछ नए चैनल्स भी लॉन्च करेगा और वहीं पे Zee Network भी कुछ नए चैनल्स लॉन्च करेगा, जिसमें बहुत ज़्यादा संभावना बन रही है कि काफ़ी चैनल DD Free Dish पर भी लॉन्च किए जाएंगे। काफ़ी चैनल Sony Network की तरफ से और Zee Network की तरफ से DD Free Dish पर भी आप सभी लोगों को देखने को मिल सकते हैं। सो दोस्तों आने वाले समय में जब Zee Network और Sony Network का पूरी तरह से मर्ज हो जाएगा तो इन दोनों नेटवर्क की तरफ से काफ़ी ज़्यादा चैनल लॉन्च होंगे और उसमें से कुछ चैनल आप सभी लोगों को DD Free Dish पर भी देखने को मिलेगा। और दोस्तों सूत्रों के हवाले से खबर ये भी आ रही है कि आने वाले समय में Zee Network की तरफ से और Sony Network की तरफ से बहुत ही अच्छे अच्छे चैनल आप सभी लोगों को DD Free Dish पर देखने को मिलेंगे और उन चैनलों में सीरियल कैटेगरी के भी चैनल रहेंगे और मूवी कैटेगरी के भी चैनल रहेंगे। सो दोस्तों अपडेट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.